दोस्तों नमस्कार, welcome to GS FIGHTERS। दोस्तों टारगेट सीरीज को कंटिन्यू करते हुए आज प्रैक्टिस सेट नंबर 43 को डिस्कस करेंगे। और जैसा कि आपको पता है कि हम लोग जीके और जीएस के क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करते हैं टारगेट सीरीज के अंतर्गत, और ये क्वेश्चंस हमने तैयार किए हैं Delhi police exam, Uttar Pradesh police exam का जो सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग, और साथ में हमारे इंक्लूड रहते हैं करंट अफेयर्स से कुछ फैक्ट्स। आपको वीडियो के अंत में करंट अफेयर्स भी देखने को मिल जाएगा डेली का। ओके, चलिए शुरू करते हैं। But before going to start the video, अगर आपने GS FIGHTERS को सब्सक्राइब नहीं किया है तो GS FIGHTERS आपका अपना चैनल है, इसको सब्सक्राइब कीजिए, सपोर्ट कीजिए, और अगर वीडियो पसंद आती है तो एक लाइक ज़रूर कीजिए। ओके, चलिए पहला प्रश्न पढ़िए। वॉशिंग मशीन का कार्य सिद्धांत है, आपको बताना है जो वॉशिंग मशीन होती है वो किस सिद्धांत पर कार्य करती है। ओके, पहला ऑप्शन पढ़िए अपकेंद्रण, दूसरा ऑप्शन अपोहन, तीसरा उत्क्रम परासरण या विसरण के सिद्धांत पर। देखिए वॉशिंग मशीन जो होती है वो अपकेंद्रण के सिद्धांत पर कार्य करती है, यानी ऑप्शन नंबर 1 एकदम सही है। ठीक है, अपकेंद्रण बल क्या होता है यहाँ देखेंगे इसकी डेफिनेशन। देखिए वह प्रतिक्रिया बल जो परिमाण में अपकेंद्रीय बल के बराबर होती है लेकिन उसकी दिशा अपकेंद्रीय बल के विपरीत होती है, यानी केंद्र से बाहर की ओर उसकी डायरेक्शन होती है। अपकेंद्रीय अपकेंद्रीय बल कहलाता है, यानी सेंट्रीफ्यूगल फोर्स कहलाता है। वॉशिंग मशीन हो गया और दूध से मक्खन निकालने वाली जो मशीन होती है ये अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर कार्य करती हैं, यानी केंद्र से बाहर की ओर बल लगता है। ओके, चलिए दूसरा प्रश्न है, इनमें से कौन विषाणु जनित रोग नहीं है। देखिए क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ा कीजिए, पूछा क्या है, हाँ पूछा है या ना पूछा है। ठीक है, विषाणु जनित रोग नहीं है ऐसा कौन सा इनमें से ऑप्शन में से है। देखिए आपके ऑप्शन, पहला है खसरा, दूसरा रेबीज, तीसरा पोलियो और चौथा क्षय रोग। देखिए हमारे इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर डी है। क्षय रोग जो होता है टीबी, वो विषाणु जनित रोग नहीं है। ठीक है, और देखते हैं इसकी डिटेल, आखिर ये होता कैसे है। फिर देखिए पोलियो जो होता है एक संक्रामक रोग होता है जो पोलियोमेलाइटिस वायरस के द्वारा होता है। रेबीज और खसरा भी एक वायरस जन्य रोग हैं, जबकि तपेदिक या क्षय रोग जो होता है वो संक्रामक रोग होता है और जिसका कारण माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस होता है। ये एक बैक्टीरिया होता है, उसके द्वारा ये होता है। ओके, जीवाणु के द्वारा होता है, वायरस के द्वारा नहीं होता टीबी। बिहार में परमानेंट सेटलमेंट लागू करने का कारण था, आपके ऑप्शंस पढ़िए आप। जमींदारी का, एक मिनट, हम्म, जमींदारों का जमीन पर अधिकार ना रहना, जमींदारों के लिए जमीन पर वंश परंपरागत अधिकार को स्वेच्छा से हस्तांतरित करने का अधिकार, या फिर भू राजस्व का निर्णय करना, या जमींदारी प्रथा का उन्मूलन करना, निर्मूलन करना।
बिहार में परमानेंट सेटलमेंट यानी स्थायी बंदोबस्त की बात की जा रही है और इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी होना चाहिए। जमींदारों के लिए जमीन पर वंश परंपरागत अधिकार को स्वेच्छा से हस्तांतरित करने का अधिकार होना, यानी परमानेंट सेटलमेंट, यही तो है ना। अब परमानेंट हो गए आप इसके मालिक जो हैं जमीन के, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर बी एकदम सही है। जमींदारों के लिए जमीन पर वंश परंपरागत अधिकार को स्वेच्छा से हस्तांतरित करने का यह अधिकार था। स्थायी बंदोबस्त या स्तंभदारी बंदोबस्त या कह लो परमानेंट सेटलमेंट, ये व्यवस्था वर्ष सत्रह सौ तिरानवे में कॉर्नवालिस के द्वारा लागू की गई थी। यह व्यवस्था बंगाल, बिहार, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश, यानी उत्तर प्रदेश का सिर्फ वाराणसी वाला जिला था और उत्तरी कर्नाटक के कुछ क्षेत्रों में यह लागू थी। स्थायी बंदोबस्त व्यवस्था को बिहार में लागू करने का कारण था जमींदारों के लिए जमीन वंश परंपरागत अधिकार को स्वेच्छा से हस्तांतरित करना, यानी अब जमीन जिस मालिक की होगी उसके अनुसार जो है वंश परंपरा के अनुसार वो उसके बेटे को, फिर उनके बेटे को, फिर उसके बेटे को, इस तरीके से जमीन हस्तांतरित होती रहेगी, ठीक है। चौथा प्रश्न है, भारत के संविधान की कौन सी अनुसूची राज्यसभा में सीटों के बंटवारे का निर्धारण करती है? यानी कि राज्यसभा में सीटों का किस प्रकार बंटवारा होगा वह कौन सी अनुसूची में वर्णित है? आपके ऑप्शंस तीसरी अनुसूची, चौथी अनुसूची, पांचवी या छठवीं अनुसूची। देखिए इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर बी है। चौथी अनुसूची में यह व्यवस्था की गई है कि राज्यसभा में सीटों का जो आवंटन है वो किस प्रकार किया जाएगा, चौथी अनुसूची में। चलिए देख लेते हैं अनुसूचियों के बारे में। देखो चौथी अनुसूची में राज्यसभा में सीटों के बारे में निर्धारण करती है और राज्यसभा में केंद्र शासित प्रदेशों का प्रतिनिधित्व नहीं कर नहीं होता है, ध्यान रखना। राज्यसभा के हित में सभा जो होती है वो राज्य का प्रतिनिधि सभा होती है और लोकसभा में 20 सदस्य जो होते हैं केंद्र शासित प्रदेशों से चुनकर आते हैं और पांचवी अनुसूची जो होती है अनुसूचित जाति। चलिए मैं एक बार आपको सारी अनुसूचियां गिना देता हूँ, ठीक है, किस अनुसूची में क्या है। आप चाहो तो इसको नोट कर सकते हो और बाकी आपकी इच्छा है। pdf डाउनलोड करना चाहो pdf डाउनलोड कर लीजिए। pdf के लिए आपको टेलीग्राम चैनल से जुड़ना होगा और टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। देखिए पहली अनुसूची देख देखिए आप, पहली अनुसूची में क्या कहा गया, राज्यों के नाम और उनके जो न्यायिक क्षेत्र हैं उनके बारे में वर्णन किया गया है पहली अनुसूची में। दूसरी अनुसूची जो है उसमें जो उच्च पदाधिकारी होते हैं, जैसे भारत के राष्ट्रपति हुए, राज्यपाल हुए, लोकसभा के अध्यक्ष, उपाध्यक्ष, राज्यसभा के सभापति, उपसभापति, इस तरह से जो सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश, नियंत्रक, महालेखा परीक्षक, ये सभी होते हैं, इनके वेतन और भत्तों का उल्लेख किया गया है दूसरी अनुसूची में। ओके, तीसरी अनुसूची में जो है शपथ से संबंधित है, जैसे संघ के मंत्री हो गए, ठीक है, संसद के सदस्य हो गए, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश हो गए, कैग हो गए, राज्य मंत्री हो गए, राज्य विधानमंडल के सदस्य हो गए, हाई कोर्ट के जो जज होते हैं वो हो गए, उनकी जो शपथ शपथ होती है वो तीसरी अनुसूची में इनका उल्लेख किया गया है, ठीक है।
चौथी अनुसूची में होता है कि राज्यसभा में सीटों का आवंटन किस प्रकार होगा, ये बोला गया है चौथी अनुसूची में, जो कि हमारे प्रश्न का जवाब भी है। ठीक है, चार अनुसूची होगी। पांचवी अनुसूची में जो अनुसूचित और जनजातीय क्षेत्र होते हैं उनके प्रशासन से संबंधित और नियंत्रण के बारे में व्यवस्था की गई है पांचवी अनुसूची में। छठवीं अनुसूची में आपको पता होना चाहिए कि हमारे जो उत्तर पूर्व के चार राज्य हैं, असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम, इनके जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में उपबंध किया गया है। ओके, सातवीं अनुसूची में संघ सूची, राज्य सूची और जो समवर्ती सूची है, यानी लिस्ट को रखा गया है इसमें। ओके, यानी संघ सूची और राज्य सूची और समवर्ती सूची, इन लिस्ट को रखा गया है सातवीं अनुसूची में। और आठवीं अनुसूची जो है उसमें भारतीय संविधान के द्वारा जो मान्यता प्राप्त भाषाएं हैं उनका उल्लेख मिलता है आठवीं अनुसूची में। आपको पता होना चाहिए कि जब संविधान लागू हुआ था तो चौदह ऐसी भाषाएं थी जो संविधान में, संविधान के द्वारा मान्यता प्राप्त थी, बट अभी प्रेजेंट में बाईस ऐसी भाषाएं हैं जो संविधान के द्वारा मान्यता प्राप्त हैं। अंत में बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली भाषाएं जोड़ी गई थी। ठीक है, ध्यान रखना, अंत में ये चार भाषाएं बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली भाषाओं को ऐड किया गया था। ठीक, बानवे संविधान संशोधन 2003 के माध्यम से। ठीक है, नौवीं अनुसूची में क्या है, भू राजस्व, जो भू सुधार है, भूमि सुधार और जमींदारी प्रणाली के उन्मूलन से संबंधित है। ठीक है, और नौवीं अनुसूची जो है पहले संविधान संशोधन अधिनियम के माध्यम से वर्ष उन्नीस सौ इक्यावन में ऐड की गई थी, भूमि सुधार और जमींदारी प्रणाली के उन्मूलन से संबंधित है। दसवीं अनुसूची जो है आपको पता होना चाहिए कि दल बदल के आधार पर जो है विधानमंडल और संसद जो होते हैं, सांसद जो होते हैं, उनकी निर्योग्यता से संबंधित प्रश्न यहाँ पर बनता है दल बदल के आधार पर। और दसवीं अनुसूची को जोड़ा गया था बावनवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पिचासी के माध्यम से। ओके, और ग्यारहवीं अनुसूची पंचायती राज की जो पंचायत की जो शक्तियां होती हैं उसके प्राधिकार और जिम्मेदारियां होती हैं उससे रिलेटेड बात करती है। ग्यारहवीं अनुसूची को तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ बावन में, बानवे में इसको ऐड किया गया था। और उसी प्रकार बारहवीं अनुसूची को भी उन्नीस सौ बानवे में ही चौहत्तरवें संविधान संशोधन के माध्यम से ऐड किया गया था। और बारहवीं अनुसूची में नगर पालिकाओं की शक्ति, प्राधिकार और उनकी जिम्मेदारियों से संबंधित प्रोविजन किए गए हैं। यानी ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज की शक्तियां और प्राधिकार हैं और बारहवीं अनुसूची में नगर पालिकाओं की शक्तियां और प्राधिकार दे रखे हैं। तो इस प्रकार ये हमारी बारह अनुसूची हो गई। ठीक है, तो ध्यान रखना, इनको आपने अगर सुना है तो नोट डाउन कर लीजिए, अन्यथा आप इनको एक बार रिवाइज कर लीजिए। ठीक, चलिए पांचवा प्रश्न है, राष्ट्रीय किसान दिवस कब सेलिब्रेट किया जाता है? राष्ट्रीय किसान दिवस 21 दिसंबर को, 23 दिसंबर या 22 दिसंबर या 24 दिसंबर। देखिए हमारे इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, 23 दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है राष्ट्रीय किसान दिवस, नेशनल फार्मर डे 23 दिसंबर।
चौधरी चरण सिंह के जन्मदिन पर राष्ट्रीय किसान दिवस सेलिब्रेट किया जाता है। देखिए 23 दिसंबर राष्ट्रीय किसान दिवस, 22 दिसंबर राष्ट्रीय गणित दिवस और 24 दिसंबर राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस। ठीक है, ध्यान रखना बस। चलिए, और किसान दिवस चौधरी चरण सिंह, ये हमारे पांचवें जो है प्रधानमंत्री रहे थे और चौधरी चरण सिंह जो है एकमात्र ऐसे प्रधानमंत्री रहे हैं जो कभी पार्लियामेंट में नहीं गए। ओके, छठवां प्रश्न है, वर्तमान में यूनेस्को के विश्व धरोहर सूची में भारत के कितने स्थान को शामिल किया गया है? आपको बताना है भारत में कितनी यूनेस्को साइट्स हैं। देखिए हमारे इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर सी है। प्रेजेंट में देखा जाए तो 40 यूनेस्को साइट्स हैं। ओके, और अभी आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए कि भारत की पहली यूनेस्को साइट्स कौन सी थी जिसको यूनेस्को धरोहर घोषित किया गया था। अंत में ऐड किया गया है धौलावीरा को, 40वीं साइट है धौलावीरा, एक सिंधु घाटी सभ्यता स्थल है धौलावीरा, और ये पड़ेगा आप जो है मिलेगा आपको गुजरात में। ठीक है, गुजरात में है धौलावीरा और 40वां यूनेस्को साइट घोषित किया गया है। यूनेस्को की स्थापना होती है वर्ष 1945 में, ध्यान रखना। और अहमदाबाद जो है भारत का पहला ऐसा शहर बना है जिसको, शहर की बात हो रही है, जिसको यूनेस्को विश्व धरोहर की सूची में शामिल किया गया है। शहर की बात हो रही है, ध्यान रखना। चलिए, मैंने आपसे अभी एक प्रश्न पूछा, पहला जो है यूनेस्को साइट कौन सा है इंडिया में? ओके, 2020 में दो अन्य शहर ग्वालियर और ओरछा को भी यूनेस्को स्थल घोषित किया गया है। शहर की बात हो रही है, इस ओवरऑल स्थल की बात नहीं हो रही। ठीक है, चलिए सातवां प्रश्न है, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर भारतीय संविधान के रचयिता माने जाते हैं क्योंकि उन्होंने, आपको बताना है कि जो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर हैं वो संविधान के रचयिता माने जाते हैं क्यों? दस्तावेज का आवरण पृष्ठ बनाया था उन्होंने, संविधान सभा के अध्यक्ष चुने गए थे, या प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे, या ए और बी, यानी option number A option number B. देखिए हमारे इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी, यानी प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे, यानी ड्राफ्टिंग कमेटी जो थी डॉक्टर अंबेडकर उसके अध्यक्ष थे, इसीलिए उनको, और उनका जो कंट्रीब्यूशन रहा है संविधान बनाने में, इसीलिए उनको जो है भारतीय संविधान का पिता कहा जाता है। ओके, डॉक्टर अंबेडकर को आधुनिक मनु भी कहा जाता है और डॉक्टर अंबेडकर संविधान सभा में बंगाल से निर्वाचित हुए थे, लेकिन जब डिवाइडेशन हुआ था कंट्री का, तो ये जो बंगाल से जब निर्वाचित हुए थे तो ये जो क्षेत्र है वो पूर्वी पाकिस्तान में चला गया था, ईस्ट पाकिस्तान जो कि आज का बांग्लादेश है उसमें चला गया था। तो संविधान सभा में उनको वापस लाने के लिए मुंबई की प्रेसिडेंसी सीट थी जिससे एम आर जयकर चुनकर आए थे, उनको इस्तीफा दिलवाया गया मुंबई की जो सीट है वहाँ से, और डॉक्टर अंबेडकर को फिर से वहाँ से निर्वाचित किया गया और फिर जाकर वो संविधान सभा में शामिल हुए और ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन बने। और संविधान में उनके कंट्रीब्यूशन को ध्यान में रखते हुए उनको संविधान का पिता कहा जाता है। 29 अगस्त 1947 को प्रारूप समिति का गठन होता है और संविधान निर्माण संबंधी अनेक समितियां बनाई गई थी, जिसमें प्रारूप समिति सबसे महत्वपूर्ण थी। ओके, आपको पता होगा संविधान सभा की शुरुआत 9 दिसंबर 1946 को होती है। ठीक है।
और आठवां प्रश्न पढ़िए, उगादी बिहू, गुड़ी पड़वा और पुथांडू, विशु और विशु संक्रांति, ये भारत के सभी त्यौहार किस इवेंट का जश्न मनाते हैं? ठीक है, यानी कब सेलिब्रेट किया जाता है इनको? भगवान गणेश के जन्म उत्सव पर, रावण की हत्या, चंद्र ग्रहण या नए साल की शुरुआत पर? देखिए हमारे इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, नए साल की शुरुआत पर ये सभी जो है, जो उत्सव है, त्यौहार है, इनको मनाया जाता है नए साल की शुरुआत पर। यहाँ थोड़ी डिटेल है, इसको देख लेते हैं। देखिए उगादी, बिहू, गुड़ी पड़वा, पुथांडू, विशु और विशु संक्रांति, ये सभी भारत के त्यौहार हैं और नए साल की शुरुआत का जश्न मना, मनाते हैं। संक्रांति सूर्य के उत्तरायण और दक्षिणायन की सीमा को संक्रांति कहते हैं। 21 जून को कर्क रेखा संक्र-, कर्क संक्रांति और 22 दिसंबर को मकर संक्रांति मनाया जाता है। बिहू जो होता है असम का एक लोक नृत्य भी है। उगादी कर्नाटक का नव वर्ष का त्यौहार होता है, जबकि गरबा नृत्य गुजरात की महिलाओं के द्वारा नवरात्रि के अवसर पर आयोजित किया जाता है। एक और है टिप्पाणी नृत्य, ये भी गुजरात का ही नृत्य है। ध्यान रखना, उगादी, बिहू, गुड़ी पड़वा, पुथांडू, विशु, विशु संक्रांति, ये सभी जो होते हैं नए साल के उत्सव होते हैं। ठीक है, नौवां प्रश्न है, शून्य उत्सर्जन वाहन का मतलब क्या होता है? देखिए शून्य उत्सर्जन का मतलब होता है, चलिए पहले पढ़ लेते हैं ऑप्शंस। वह जो शक्ति के स्रोत के जरिए पिछले पाइप से कोई प्रदूषण उत्सर्जित नहीं करते हैं, यानी कि ऐसे वाहन जो पिछले पाइप का मतलब है यहाँ पर जो उनका साइलेंसर होता है वहाँ से कोई प्रदूषण नहीं उत्सर्जित करते। वह जो पिछली पाइप से केवल जल वाष्प उत्सर्जित करते हैं, वह जो पिछली पाइप से केवल हाइड्रो का हाइड्रोकार्बन उत्सर्जित करते हैं, वह जो पिछली पाइप से केवल संकुचित यानी कॉम्प्रेस्ड हवा उत्सर्जित करते हैं। देखिए हमारे इस प्रश्न का सही जवाब ऑप्शन नंबर वन है, यानी साइलेंसर से कोई भी प्रदूषण नहीं उत्सर्जित करते, ठीक है, उसको बोलेंगे शून्य उत्सर्जन वाहन। चलिए थोड़ी डिटेल यहाँ पढ़ लेते हैं। जीरो एमिशन व्हीकल्स का मतलब होता है वह शक्ति के स्रोत जिसके जरिए पिछली पाइप यानी साइलेंसर से कोई भी प्रदूषण उत्सर्जित नहीं करता, यानी गाड़ियों से कोई भी प्रदूषण नहीं होना चाहिए, उसको जीरो, जीरो एमिशन वाहन कहेंगे। प्राकृतिक रूप में अवस्थित वातावरण एवं पदार्थ के मूलभूत तत्व की अवस्था में होने वाला परिवर्तन प्रदूषण कहलाता है। यानी जो तत्व प्राकृतिक रूप में जो पदार्थ हैं वातावरण में उपस्थित हैं, उनकी अवस्था में अगर किसी प्रकार का परिवर्तन हो रहा है तो उसको हम प्रदूषण कहेंगे। प्रदूषण के कारण जैव और अजैव पदार्थों को काफ़ी क्षति पहुंचती है। इसके कारण अनेक प्राणी व वनस्पति नष्ट हो चुके हैं और अनेक उन्मूलन की खतरा मंडरा रहा है अनेक पर। शून्य उत्सर्जन वाहन में सीसा मुक्त भी होना चाहिए, सीसा मुक्त कार्बन मोनोऑक्साइड जो होता है वो होता है। ठीक है, चलिए दसवां प्रश्न है, पत्ती का कौन सा भाग कार्बन डाइऑक्साइड को प्रकाश संश्लेषण के लिए उपलब्ध कराता है? पत्ती का कौन सा भाग CO2 को प्रकाश संश्लेषण के लिए उपलब्ध कराता है? सिराएं, स्टोमेटा, पत्ती के सिरे या पत्ती के निचली सतह। देखिए हमारे इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, स्टोमेटा जो पार्ट होता है पत्ती का वो CO2 को प्रकाश संश्लेषण के लिए उपलब्ध कराता है। चलिए पढ़ते हैं थोड़ी सी डिटेल।
देखो, पत्ती जब प्रकाश संश्लेषण करती है तो उस समय स्टोमेटा में उपस्थित CO2 जो होता है उसका उपयोग होता है और प्रकाश संश्लेषण के पश्चात पेड़ पौधे ऑक्सीजन उत्सर्जित करता है जो हम लोग ग्रहण करते हैं। प्रकाश संश्लेषण में क्लोरोफिल प्रकाश संश्लेषण अवशोषण और जल का प्रकाशित अपघटन करता है और क्लोरोफिल में आपको पता होगा मैग्नीशियम धातु पाई जाती है। प्रकाश संश्लेषण की क्रिया सबसे अधिक जो होती है वो लाल रंग में होती है और सबसे कम होती है बैंगनी रंग में, ठीक है। और जो हरा हरा प्रकाश होता है उसमें प्रकाश संश्लेषण की क्रिया नहीं होती है, यानी लाल प्रकाश में सबसे ज़्यादा प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है और बैंगनी रंग में सबसे कम होती है और हरे रंग में बिल्कुल भी नहीं होती। हरे रंग के प्रकाश में बिल्कुल भी प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया नहीं होती। ग्यारहवां प्रश्न है, व्यापारिक शर्तें मापी जाती हैं। व्यापारिक शर्तें जो होती हैं वो मापती हैं क्या? निर्यात मूल्यों से आयात मूल्यों का अनुपात, अंतर्राष्ट्रीय प्रतिस्पर्धा का स्तर, प्रभावी विनिमय विनिमय, सांकेतिक विनिमय। देखिए हमारे इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर वन, निर्यात मूल्यों से आयात मूल्यों का अनुपात को मापा जाता है व्यापारिक शर्तों के अनुसार। ठीक है, चलिए यहाँ पर डिटेल है थोड़ी सी, इसको पढ़ लेते हैं। व्यापारिक शर्तें निर्यात मूल्यों से आयात मूल्यों का अनुपात मापती हैं। व्यापार संतुलन का अर्थ होता है देश के अनुकूल व्यापार से, यानी जिस स्थिति में निर्यात अधिक हो और आयात कम हो उसको हम व्यापार संतुलन कहेंगे। ठीक है, आईएमएफ व्यापार भुगतान को नियमित और संतुलित करने में सहयोग करता है, जबकि डब्ल्यूटीओ यानी वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो है व्यापारिक मामलों में सर्वोच्च संगठन है दुनिया का। अब आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए कि डब्ल्यूटीओ का हेडक्वार्टर कहाँ है और डब्ल्यूटीओ की प्रेजेंट में अध्यक्ष कौन है। चलिए, निर्यात मूल्य का मतलब क्या होता है? अपने देश के सामानों को विदेशी देश के हाथों बेचने पर जो मूल्य प्राप्त होता है उसे निर्यात मूल्य कहते हैं। और आयात मूल्य होता है विदेशी देशों से सामान खरीदने से जो मूल्य अदा करना पड़ता है उसे हम आयात मूल्य कहते हैं। ठीक है, चलिए आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अन्यथा pdf डाउनलोड कर ही लीजिए। बारहवां प्रश्न है, जलडमरू मध्य से क्या अभिप्राय है? समुद्र से मिलते समय किसी नदी का मुहाना, दो भूखंडों को विभाजित करने वाली जल की पट्टी, दो महासागरों को विभाजित करने वाली भूभाग की भूमि की संकरी पट्टी या दो विशाल भूखंडों को जोड़ने वाली भूमि की संकरी पट्टी। देखिए हमारे इस प्रश्न का सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी, दो भूखंडों को यानी दो जमीन के टुकड़ों को विभाजित करने वाली जल की जो पट्टी होती है यानी वाटर बॉडी होती है उसी को हम जल डमरू मध्य कहते हैं। ठीक है, चलिए थोड़ी सी और डिटेल हम जान लेते हैं यहाँ पर इसके बारे में। देखिए दो भूखंडों को विभाजित करने वाली जल की पट्टी होती है जल डमरू मध्य, और जल संधि क्या होती है? दो स्थलों को जोड़ने वाली। ध्यान रखना, दो भूखंडों को जोड़ने वाली होती है जल संधि और दो भूखंडों को अलग करने वाली होती है जो जल डमरू मध्य। बंगाल की खाड़ी और अरब सागर भूभाग को पाक जलडमरू मध्य अलग करता है। जावा सागर एवं बंगाल की खाड़ी को मलाया एवं सुमात्रा से अलग मलक्का जलडमरू मध्य अलग करता है। नॉर्थ चैनल जो है जल संधियां आयरिश सागर और अटलांटिक सागर को जोड़ती हैं।
इसके यहाँ पर जो है हमने कुछ जल संधियाँ दे रखी हैं, जैसे सुंडा जल संधि है, जावा सागर और हिंद महासागर को अलग करती है, जोड़ती है, और बाब अल मंडेब जो है लाल सागर और अदन की खाड़ी को जोड़ती है। बैरिंग जल संधि बैरिंग सागर और चुक्ची सागर को, और वास्पोरस जल संधि काला सागर और मरमरा सागर को जोड़ती है। डेविस जल संधि बेफिन की खाड़ी और अटलांटिक महासागर, और हडसन की संधि जो है हडसन की खाड़ी और अटलांटिक महासागर, और जिब्राल्टर जल संधि भूमध्य सागर और अटलांटिक महासागर। अब आपका काम ये है कि आपने एटलस खरीद लिया होगा और एटलस नहीं खरीदा है तो खरीद लीजिए, ये आपको बहुत काम आने वाला है मैप की स्टडी के लिए। आपका काम ये है कि इन सभी जल संधियों को आपको मैप में एक बार देखना है, कौन सी जल संधि आखिर है कहाँ पर, ईजिली फाइंड कर सकते हो। जावा सागर, हिंद महासागर, यानी हिंद महासागर के आसपास ही होंगे जावा सागर और सुंडा जल संधि, ठीक है। इनको आप सर्च कर लीजिए और एक बार मैप में जरूर देख लीजिए। ओके, ये आपका होमवर्क हो गया। तेरहवां प्रश्न है, जम्मू कश्मीर और लद्दाख कब केंद्र शासित प्रदेश बने थे? ठीक है, केंद्र शासित प्रदेश कब बने थे? पहले जम्मू कश्मीर एक यूनियन टेरिटरी था और उसको डिमोलिश कर दिया गया और अभी ये केंद्र शासित प्रदेश हैं जम्मू कश्मीर और लद्दाख। देखिए ये बने थे इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ, सॉरी, दो हज़ार उन्नीस में, यानी अभी चार साल पहले की बात है। ठीक, चलिए इकतीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस। देखिए जम्मू कश्मीर और लद्दाख इकतीस अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस को केंद्र शासित प्रदेश बनते हैं। जम्मू कश्मीर पुनर्गठन विधेयक जो है अगस्त दो हज़ार उन्नीस में संसद के द्वारा पारित किया गया था और जिसके द्वारा अनुच्छेद संख्या तीन सौ सत्तर में जो जम्मू कश्मीर के लिए विशेष प्रावधान करता है उसको डेमोलिश कर दिया गया, यानी एकदम समाप्त कर दिया गया। और इसको लागू कब किया गया था? देखिए वर्ष उन्नीस सौ चौवन में डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने एक अध्यादेश जारी करके जम्मू कश्मीर को विधान, जम्मू कश्मीर की जो विधानसभा है उसके लिए विशेष अधिकार दिए थे कुछ, और जिसमें नागरिकता से संबंधित अधिकार बनाने का जो अधिकार था जो जम्मू कश्मीर की विधानसभा को दिया था। और सोलह अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास को अनुच्छेद संख्या तीन सौ सत्तर संविधान में जोड़ दिया गया। आपको मैं एक चीज़ बताऊं कि जो वो जो थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो थे, आर्टिकल नंबर तीन सौ सत्तर के अपोजिट थे, खिलाफ थे। उन्होंने कहा था ये आगे जाके बहुत नुकसान देगा, सेपरेशन जैसी कुछ शक्तियां मुंह उठाने लग सकती हैं। और हुआ यही, जम्मू कश्मीर अपने आप को एक अलग कंट्री समझने लगा था और वहाँ के जो कुछ लोग हैं, हालांकि सभी लोग नहीं, कुछ लोग हैं, वो अपने आप को एक अलग देश मानने लगे थे और उसके लिए स्ट्राइव भी कर रहे थे, प्रयास भी कर रहे थे। लेकिन जम्मू कश्मीर इंडिया का इंटीग्रल पार्ट है, ठीक है। तो उस समय उनकी नहीं सुनी, लेकिन बाद में दो हज़ार उन्नीस में आर्टिकल नंबर तीन सौ सत्तर को स्क्रैप कर दिया गया और अभी जम्मू कश्मीर में नॉर्मलसी, हालांकि पूरी तरह से नहीं है बट होते जा रही है धीरे धीरे, ठीक है। जैसे जैसे डेवलपमेंट होता रहेगा जम्मू कश्मीर में, वहाँ वैसे वैसे ही नॉर्मलसी बढ़ती रहेगी, यानी शांति व्यवस्था बनी रहेगी। बट हमारा पड़ोसी बड़ा ख़राब है, वो मानेगा नहीं। चलिए चौदहवां प्रश्न है, निम्न में से भूकंप मापी यंत्र कौन सा है? यानी आपको बताना है भूकंप किसके द्वारा मापा जाता है, क्रेस्कोग्राफ, सीस्मोग्राफ, गीजर काउंटर या फिर रेन गेज। देखिए सीस्मोग्राफ के द्वारा मापा जाता है भूकंप को, ठीक है, ध्यान रखना भूकंप मापी होता है सीस्मोग्राफ। सीस्मोग्राफ से भूकंप की तीव्रता मापी जाती है। क्रेस्कोग्राफ ये होता है पौधों में वृद्धि मापने का एक यंत्र होता है जिसका आविष्कार भारतीय वैज्ञानिक जगदीश चंद्र बोस ने किया था 1900 में। ओके, क्रेस्कोग्राफ से पौधों में होने वाली वृद्धि को मापा जाता है। रेन गेज से आपको पता होगा, बारिश से पता चल रहा है, रेन गेज यानी बारिश मापी जो होता है, वर्षा मापी यंत्र है एक। और गीजर काउंटर एक प्रकार का एक कण अनुमोदक है, यानी कि पार्टिकल डिटेक्टर है, आयनित विकिरण को मापता है। ठीक है जी, चलिए पंद्रहवां प्रश्न है और हमारी इस प्रैक्टिस सीरीज का अंतिम प्रश्न है। इसके बाद आपको करंट अफेयर से प्रश्न देखने को मिलेंगे। प्रार्थना समाज के संस्थापक कौन थे? आपको बताना है प्रार्थना समाज संस्था के संस्थापक कौन थे। हमारे इस प्रश्न का सही जवाब है option number, option number D, Mahadev Govind Ranade. Mahadev Govind Ranade के द्वारा प्रार्थना समाज की स्थापना की गई थी। देखिए मुंबई में महात्मा महादेव गोविंद रानाडे ने डॉक्टर आत्माराम पांडुरंग तथा अन्य सदस्यों के साथ मिलकर प्रार्थना समाज की स्थापना वर्ष अठारह सौ सड़सठ में की थी। इसकी स्थापना का मुख्य उद्देश्य जाति प्रथा का विरोध करना, अल्पायु विवाह को रोकना, विधवा पुनर्विवाह एवं महिला शिक्षा को प्रोत्साहित करना था। इस संस्था का मुख्य उद्देश्य था प्रार्थना समाज का। ठीक है, चलिए और अब आएंगे हम यहाँ पर करंट अफेयर से प्रश्न है कुछ। ठीक है, प्रश्न नहीं है, फैक्ट है। हम लोग फैक्ट पढ़ते हैं करंट अफेयर से रिलेटेड। जैसे चंद्रयान थ्री के लॉन्चिंग के समय काउंटडाउन को आवाज़ देने वाली जो वैज्ञानिक थी हम, जिनका नाम था एन बाला बालारमथी, उनका अभी हाल ही में निधन हो गया। ठीक है, यानी जब चंद्रयान लॉन्चिंग हो रहा था तो काउंटडाउन को आवाज़ देते हैं, तो उस समय जो आवाज़ थी वो इन्हीं की थी, एन बालारमथी की, और अभी प्रेजेंट में उनका निधन हो चुका है। जी, मोहन बागान सुपर जॉइंट ने जीता है एक सौ बत्तीसवां डूरंड कप। अंतर्राष्ट्रीय एरोस्पेस सम्मेलन का आयोजन मध्य प्रदेश में हुआ है। काठमांडू कलिंग साहित्य महोत्सव जो है उत्तर प्रदेश में आयोजित किया जा रहा है। ऑस्ट्रेलिया अपने देश के मूल निवासियों को संविधान में मान्यता देने के लिए जनमत संग्रह की तैयारी कर रहा है। ध्यान रखना इसको भी, अपने देश के मूल निवासियों को संविधान में जगह दिलाने के लिए। बहु विवाह पर प्रतिबंध लगाने के लिए असम सरकार ने अपने विधानमंडल में पेश किया है बिल, अभी पास नहीं हुआ है, केवल बिल पेश किया है। ठीक है, बहु विवाह पर प्रतिबंध लगाने के लिए असम सरकार ने। डॉक्टर वसुधा गुप्ता ने आकाशवाणी एवं समाचार सेवा प्रभाग के महानिदेशक का पदभार संभाला है। और क्लाइमेट फुटबॉल कप 2023 का आयोजन लद्दाख में होना है और दूसरा नौसेना कमांडर सम्मेलन हुआ है हाल ही में नई दिल्ली में। ओके, तो ये हमारे करंट अफेयर से कुछ रिलेटेड फैक्ट थे। अब आते हैं आपके करंट अफेयर का टेस्ट लेते हैं। आपको बताना है कि रामायण पार्क स्थापित किया जाएगा कहाँ पर।
ठीक है, स्मार्ट सिटी मिशन के तहत शीर्ष राज्य कौन सा है? ओके, दुनिया का पहला पोर्टेबल अस्पताल किस देश ने बनाया है? मिस इंटरनेशनल इंडिया 2023 का खिताब किसने जीता है? और गाय यात्रा उत्सव कहाँ सेलिब्रेट किया गया है? देखिए अगली स्लाइड में इन सभी प्रश्नों के आपको उत्तर मिल जाएंगे, बट मैं चाहूँगा कि आप पहले वीडियो को यहीं पॉज कीजिए और पहले खुद से कमेंट सेक्शन में इन सारे प्रश्नों के उत्तर लिख दीजिए। ठीक है, अगर आपको पता है तो, और नहीं पता है तो हम आपको उत्तर प्रोवाइड करा रहे हैं, लेकिन कोशिश कीजिए आप जितने भी प्रश्नों के उत्तर दे पाएँ, ठीक रहेगा। देखिए ये रहे इन प्रश्नों के उत्तर, यानी कि ये जो प्रश्न हैं इनके उत्तर यहाँ मिलेंगे आपको। ठीक है, चलिए, यानी रामायण उत्सव, रामायण पार्क जो है आपको मध्य प्रदेश में मिलेगा, और बाकी आप देख लीजिए ये प्रश्न है और ये उसके उत्तर है। तो चलिए ये था हमारा प्रैक्टिस सेट नंबर 43, और अभी तक आपने GS FIGHTERS को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, और आपका अपना चैनल है। और वीडियो पसंद आया है तो लाइक कीजिए और pdf के लिए टेलीग्राम जरूर ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। अपना और अपनों का ख्याल रखिए। Thank you very much.